Good morning all of you. आज मैं आप लोगों के साथ एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन शेयर करने वाली हूँ। कल JSTSE का रिज़ल्ट आप लोग के साथ शेयर किया गया था। अब उसमें बहुत सारे स्टूडेंट्स की ये प्रॉब्लम आ रही है कि स्कूल से जो उन्हें एडमिट कार्ड मिला था उसमें उनका रोल नंबर 12 डिजिट था और इस लिस्ट में, ये जो रिज़ल्ट की लिस्ट है, पीडीएफ है, यहाँ पे रोल नंबर मिला है 11 डिजिट का। ये वाला कॉलम आप लोग देख सकते हो रोल नंबर का है, यहाँ पे 11 डिजिट्स हैं और बहुत सारे स्टूडेंट का रोल नंबर क्या है, 12 डिजिट का है। तो वो पूछ रहे हैं क्या हमारा रिज़ल्ट इसमें नहीं है या दूसरा लिस्ट आएगा, सेकंड लिस्ट आएगा रिज़ल्ट का, या फिर बच्चे पूछ रहे हैं क्या जिन बच्चों का रोल नंबर 225 से स्टार्ट होता है वो सारे बच्चे डिस्क्वालीफाई हैं। तो देखिए ऐसा नहीं है, कोई भी सेकंड लिस्ट नहीं आएगी और सारे बच्चों का रिज़ल्ट यहीं पे है और 225 से जिनका स्टार्ट है उन लोगों बच्चों का भी रिज़ल्ट यहाँ पे है। अब आपको चेक कैसे करना है, इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन क्या है। सो, इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन है कि जो 12 डिजिट का रोल नंबर आपको एडमिट कार्ड में दिया हुआ है, ठीक है, जैसे 12 डिजिट है ए बी सी, ठीक है, इस तरीके से, तो आपको पहली डिजिट हटा देनी है अपने रोल नंबर से। जिनका 12 डिजिट का रोल नंबर एडमिट कार्ड पे लिखा हुआ है उसमें से पहली डिजिट को आपको रिमूव कर देना है, पहले 2 को हटा देना है, बचे हुआ जो नंबर है वो आपका रोल नंबर है, उस बचे हुए रोल नंबर को आपको इस लिस्ट में चेक करना है। तो ये इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन है, क्योंकि इसमें स्कूल कोड होता है, दिल्ली का कोड होता है, जोन का कोड होता है, इसकी वजह से ये आपको कॉन्फ्लिक्ट देखने को मिल रहा है। तो सारे बच्चों का यही रिजल्ट है, दूसरा लिस्ट नहीं आएगा। जितने 225 वाले हैं उनका रिजल्ट भी इसी में है। बस आपको करना क्या है, जो 12 डिजिट का आपका रोल नंबर है उसमें से पहली डिजिट को, पहले 2 को रिमूव कर देना है। फॉर एग्जांपल आपका रोल नंबर है 22511 समथिंग ऐसे करके, तो आपको पहले वाले 2 को हटा देना है, जो बचा हुआ है वो आपका ओरिजिनल रोल नंबर है, उसको इस लिस्ट में चेक करिए, आपको अपना नाम मिल जाएगा और जो बच्चे क्वालिफाई हैं उनको अपना नाम मिल जाएगा। I hope आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो गई हो।